और इस दिल में क्या रखा है झाल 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 जाल झाल झाल किसी मनसब किसी मसनत का पुजारी तो नहीं अपना हक मांग रहा हूँ मैं विकारी तो नहीं शाम आती है तो ये सोच के डर जाता हूँ आज की रात मेरे शहर पे भारी तो नहीं हर गुजरते हुए पलका मुझे देना है हिसाब जिन्दगी है ये मेरी वक्त गुजारी तो नहीं चार कांदों की सवारी भी हबत है पगले हर मुसाफिर के मुकदर में सवारी तो नहीं हर गुजरते हुए पलका मुझे देना है हिसाब रिष्टो की कहकशा रिष्टो की कहकशा सरे बाजार बेच कर रिष्टों की कहकशां सरे बाजार भेचकर घरबार को बचा लिया दीवार भेचकर शोहरत की भूग हमको कहां लेके आ गई हम महतरम हुए भी तो किरदार भेचकर लेकिन चढ़ों से अपनी उखड कर भी लोग जीते हैं किसी के लिये मगर हवा से जगड कर भी लोग जीते हैं कोई भी धं हो बहुत देर तक नहीं रहता महबतों में बच्छड कर भी लोग जीते हैं मुहबतों में पिछड़कर भी लोग जीते हैं मुहबतों में पिछड़कर भी लोग जीते हैं क्या दुख है समंदर को बता भी नहीं सकता कमाल के मिस्रे हैं समझ में आने वाली बात है क्या दुख है समंदर को बता भी नहीं सकता आसू की तरहां आख में आ भी नहीं सकता तू छोड़ रहा है तो खता इसमें तेरी क्या हर शक्स मेरा साथ निभा भी नहीं सकता और ये शेर के लिए पड़ा है के वैसे तो एक आशू ही बहा कर मुझे ले जाए वैसे तो एक आशू ही बहा कर मुझे ले जाए ऐसे कोई तूफान हिला भी नहीं सकता नहीं नहीं सकता बला से जखमे दिल रिस्ते हुए नासूर बन जाएं बला से जखमे दिल रिस्ते हुए नासूर बन जाएं मगर कंजर्फ के हाथों से हम मरहम नहीं लेंगे जिन्हें तू दोस्त कहता है उन्हीं से तुझको बचना है ये बदलेंगे तो बदला दुश्मनों से कम नहीं लेंगे देख लेते हैं जो मुझसे रोज कहते थे कि तुम से जान दे देंगे चलो उन दोस्तों को आजमा कर देख लेते हैं चलो उन दोस्तों को आजमा कर देख लेते हैं गुरूर सर में समाया नहीं असर वरना बुलंदियों से कभी का उतर गया होता मुझे तो जिन्दा मेरे दुश्मनों ने रखा है मुखालफत नहीं होती तो मर गया होता मुखालफत नहीं होती तो मर गया होता दुश्मनी जम कर करो पर इतनी गुन जाइश रहे फिर कभी हम दोस्त बन जाएं तो शर्मिन्दा नहों शीशा तूटे जाइश सबस्क्राइब गुल्मक जाए तूते खुलबच जाए साप जाए साप जाए साप मझत चात हे साप जाए कर दो बाजार लग्यiben सबबनाanne कर दो कर दो AMY कर दो सही कर दो दो बाजार कर दो में में कर दो लगना रटेका जो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अपनों से तो घैर ही अच्छे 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 अपनों से तो घैर ही अच्छे अपनों से तो घैर ही अच्छे अपनों से तो घैर ही अच्छे यह जो मैं कता पड़ रहा हूं बलके कता ने पूरी घजल है हमारे जिले के बड़े मशूर शायर है तकी शेरकोटी साहब कुछ मिस्रों में कहते हैं मेरे महसु हो तो मुझे को ये सजावत देना आज के दोर में जीने की दुआवत देना आज के दोर में जीने की अजावत देना अब पाकिजा खयालात नहीं लोगों के अब पाकिजा खयालात नहीं लोगों के अब पाकिजा खयालात नहीं लोगों के अब जोस्तीकर ना मगर घर का पता निदे देना आज के दोश्तीकर ना मगर घर का पता निदेना दोस्ती करना मगर घर का पता मेरे महसिन हो तो मुझे को ये सजा मत देना आज के दौर में जीने की दुआ मत देना आज के दौर में जीने की दुआ मत देना अब पाकी जा खयालात नहीं लोगों के दोस्ती करना मगर घर का पता मत देना जिसके मिल जाने से अपनों की न पहचान रहे ऐसी दौर भी मुझे मेरे खुदा अज के दौर पहुत्वी और को आज केदेना अज के मुझे में लोगों के में तौरotte ये पढ़े तो हैं उस्ताद नुस्रत पते अली खान साहब ने लेकिन अभी दोरे खाजिर में हमने जब से पढ़े हैं लोगों ने हमसे भी सुनना शुरू किये हैं क्योंकि हमने अपने अंदाज में उनको पढ़ने की कोशिश की है वो दो आस्मान हैं हम जमीन हैं असल में एक दो मिनट की बात पर जरा तवज्ज़ देना अना जिसको एटिट्यूट कहते हैं जिसको तकबूर कहते हैं घमंड कहते हैं ये अल्हा रबु लिज़त के अलावा किसी शक्स पे वाज़े है ही नहीं और सबसे बड़ा एक्जैम्पल हम पे हुजूर इपाक सुल अल्हाले लिए सलम की जाते मुबारक है कि उन्हीं का सब कुछ है लेकिन बातशाही में फकीरी की आपने कभी भी बड़े जमले बड़े बोल नहीं बोले हैं तो हम लोगों क चाल-बाइस साल का तजरुबा है अपनी फिल्ड का आप जब तक के जर्ल उटाएंगे आपके जेरे दस्त है दुनिया खीच कर हाथ तजरुबा कर लो कितनी मतलब परस्त है दुनिया यह दुनिया बड़ी जालिम है आज मेरे पीछे तो कल किसी और के पीछे और यह यह बड़ी बड़ी नसले तबाह हो गई फना हो गई बरबाद हो कितने एक्जेंपल तो बच्पन से क्योंकि मैं पहले हाल डिस्ट ऐसा हूँ जो बच्पन से सक्सेस हूँ जिसने 6-7 साल की उमरों में अल्ला तबारको ताला ने जिसे तरकी अता फरमाई वो मैं हूँ लेकि मैं नहीं कह सकता कि मैं हूँ यह अल्ला देने वाला है जो भी कुछ करता है अल्ला करता है आज मेरा नाम है कल नहीं होगा वतो इज्जो मंतशा वतो जिल्लो मंतशा लाही देने वाला है अल्ला ही लेने वाला है किसी के बाप में ताकत नहीं है किसी को इज्ज़ जि लट दे दे यह अल्ला दिलों में डालता है तो मिस्रे नजर कर रहा हूं ज़रा तब जो जाओंगा आए है चार मिस्रे सुने मियां सराते इश्क से बचकर चला तो क्या होगा सिराते इश्क से बचकर चला तो क्या होगा खता के बदले मिलेगी सजा तो क्या होगा खुदा को भूलने वाले कभी ये सोचा है बगएर सच्दा की ये मर गया तो क्या होगा खुदा को भूलने वाले कभी ये सोचा है बगएर सच्दा की ये मर गया तो क्या होगा जबकि अल्ला खुद फर्माता है अला भी जिक्र लाही तत्माइनु अल्कुलूब ना पैसा ना दौलत ना शहरत ना ताकत ना इज्जत कोई चीज इनसान को सुकून नहीं पहुचा सकती अल्ला खुद पुरान अजीम में फर्माता है अला भी जिक्र लाही तत्माइनु अल्कुलूब अगर इनसान को सुकून मिलता है तो अल्हा के जिक्र से मिलता है इसलिए तब जो चाहूँ है अब मेरी इतनी बड़ी तक्रीर तक्रीर मत समझेगा ये एक छोटे सा छोटे भाई की नसीहत है इतनी बड़ी जो स्पीच है ये सिर्फ क्या है अपना अखलाक वसी रखो जो हुदूर पाक की सुनना थे वरना मिया ये दिन भी आएंगे वो दिन भी दूर नहीं चार मिस्रे सुनो इसी मौज़ू पर माइक ज़रा सही करें चार मिस्रे इस मौज़ू पर पेश कर रहा हूँ बड़ी ही शान से रहते थे लोग जिसमें कभी उसी मकान में अब मकडियों का जाला है बहुत गुरूर है तुझको तो अपनी दौलत पर इसी गुरूर ने कितनों कुमार डाला है अमीरे शहर का नश्या उतरने वाला है हमारे जिसम का एक जखम भरने वाला है तु रो रहा है के दस्तार छिन गई तेरी तु मुझको देख मेरा सर उतरने वाला है इसलिए तब जो चाओंगा क्योंके जितनी भी कीती उतनी महबत नहीं मिली क्या फाइदे को रोई ये लागत नहीं मिली आतिल हमारे गतल से मशहूर हो गया हमको शहीद हो के भी शहुरत नहीं मिली लेकर इन्सान बाज नहीं आता अपनी फितरतों से यकीनन बे मरुषत पर मुरँषत आही जाती है निगाहें चार होती हैं महबत हो ही जाती है कुसूर उसका नहीं मगरूर है वो गर जवानी पर खुदा जब हुस्ण देता है नजाकत आही जाती है लेकिन तब जो चाहूंगा दोस्तों दोस्त क्या खूबु वफाओं का सिला देते हैं हर नए मोड़ पे एक जखम ने तुम से तो खेर घड़ी भर की मुलाखात से ही लोग सत्यों की रिफाकत को भुला कैसे मुम्किन है धुआ भी नहों और दिल भी जले चोट लगती है तो पत्धर भी सदा देते हैं कौन होता है मुसीबत में किसी का एदो आग लगती है तो पत्ते भी हवादी आग लगती है तो पत्ते भी हवादी दो मिस्रे पढ़ रहा हूं लेकिन इंशालला मज़ा आ जाएगा दुश्मनी करके मेरा कुछ भी न करपाओगे दुश्मनी करके मेरा कुछ भी न करपाओगे दोस्ती कर लो अगर मुझे को मिठाना चाहो करके मेरा कया पत्ति दुश्मनी करके मेरा कुछ भी क्यमनी करके मेरा काइगे आप लोगों ने धरोसा तो बहुत सुना है मैं इक नया मतला पढ़के जा रहा हूं इस मैंफिल में दोस्ती ने किये वो सितम दोस्ती ने किये वो सितम दुश्मनी की जरूरती नहीं दुश्मनी की जरूरती नहीं तुष्माल कि जरूरत नहीं अब तो जाहिर में ये हाल है हर किसी से म criticizing बयाने लिए हाल है नहीं जेंख को औरती रही आपको जाहे पे यहाले इर्फान भाई के नजर ये शेर कर रहा हूँ और इस शेर को जनाभ अजीम नाजास आपने लिखा है जो आजगर रील पे बड़ा वाईरल है मैंने तर्तीब चेंज की है लेकिन कमाल है जिन्दगी मुझे को तड़ पाएगी मुझे को तड़ पाएगी मुझे को तड़ पाएगी मुझे को तड़ पाएगी एक ने मुझे को धोखा दिया दूसरी से महाबच नहीं कर दूसरी अपाएगी 5 सिंदगी मुझे को सिंदगी मुझे को तड़पाएगी मौत ना जाने कब आएगे एक ने मुझे को धोबा दिया दूसरी से महाबत नहीं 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 बेवफा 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 एक नया टॉपिक है ये भाई और चार मिस्त्रे सुनें बेवफा बेवफा तू बेवफा है फिर भी मेरे दिल के पास है वो हांसला कहां के तुझे पाके खो सकूं तेरी नजर थिकर गई दुनिया से बेखबर मेरी मजाल क्या के मैं दीवाना हो सकूँ दुनियां में तेरे इश्क का चरचा न करेंगे मर जाएंगे लेकिन तुझे रुसवा न करेंगे तुझको अगर इन मेरी निगाहों से गिला है चादूर से भी अब तुझे देखा न करेंगे इसका मुझे सबसे अच्छा शेर ये लगता है मैं अपने भाईयों से तो जो चाहूंगा आप तो है वादा उतना ही करो जितना निभा सकते हो खाब पूरा जो ना हो ना दिखाना मुझे को खाब पूरा खाब पूरा जो चाहूंगा जो चाहूंगा जो च्छा शेर लगता है वो नजर कर रहा हूं क्योंके आजा मैं तेरे हुसन का सद्का उतार दूँ तनहाईयों में मिल तेरे केसु सवार दूँ जाने बहार जाने चमन जाने आर्जू मैं तेरे साथ रहके घमे हिज्र कार्ड दूँ इसलिए तो हो जो चाहता हूं अहाँ बेवफा पर ये भी मिस्रे सुनें यकीनन ये तुम्हारे इश्क का जिन्दा करिश्मा है मैं अपनी जिन्दगी को जिन्दगी महसूस करता हूं मेरी जोगे नजर को इश्क की मेरा आज हासिल है मैं हर सूरत में सूरत आप की महसूस करता हूं करना और ने है वक्त बरबाद करते रहते हिचकिया तुझको आरे ही होगी हम तुझे याद करते रहते हैं कभी खुशी से खुशी की तरफ नहीं देखा। तुम्हारे बाद किसी की तरफ नहीं देखा। कभी खुशी से खुशी की तरफ नहीं देखा। कभी खुशी से खुशी की तरफ नहीं देखा। तुम्हारे बाद किसी की तरफ नहीं देखा। जरा सामने वाले बैठ जाएं आप लोग। बेवफ़ बेवफ़ चार मिस्रे और सुने लास्ट फूल तो फूल हैं डॉक्टर वसीम बरेलवी साहब हैं फूल तो फूल हैं आखों से घिरे रहते हैं काटे बेकार हिफाज़त में लगे रहते हैं तुझको फुरसती ही नहीं मिलती पलट कर देखें हम तो दीवाने हैं दीवाने बने रहते हैं पिवावा जो स्थे अज़ारी में बेवावावा जो बेवावावा जोना कर देखें मुझको भावावावा जोना कर देखें उस भेवावा की आख से आशोना मंगना सर चाहे मांग लेना ये बादू ना मांगना उसका खुलूस उसकी नजर उसकी बेरुखी काघज के फूल से कभी खुशबू ना मांगना मैं वकील भाई से तो चाहूंगा थोड़ा सा रास्ता तो छोड़ दीजिए हलका सा तुमारे शहर से में उठके जाओं कैसे मिया तुमारे शहर से कोई रास्ता दिखाई तो दे इसलिए आप से तो जो चाहूंगा आप तो है बहुत खूब तर लगना जाए किसी की नजर आप तो है बहुत खूब तर लगना जाए किसी की नजर आओ धिल में छुपानू तुमे आओ धिल में छुपानू तुमे फिर किसी की जरूरत नहीं आखिर में ये मतला पढ़के एंड कर रहा हूं मैंने इसकी कंपोज नहीं कर दी है आशिक वफा की राह में हर जलम सहते हैं शम्मा किलों पे जलके ये परवाने कहते हैं तुझे क्या मिला है जारी में मुझे क्या मिला है जारी मुझे वे करारी कर दे तुझे क्या मिला है जारी मुझे क्या मिला है जारी मुझे करार करके और यह शेर सुनिएगा जिसकी वज़ा से सुनाए है आखिर के पर ले इसको जरा मज़े से ले ले जिस तीर की सदों से मैं बचा रहा था दिल को आखिर की सदों से तुने बचा रहा दिल को आखिर की सदों से तुने बचा रहा दिल को दिल को वही तीर तुने जोडा मेरे दिल के पार दिल के पार दिल के सितन मैं शेर सुनो थोड़ी से आवाज बढाना स्पीकर छोड़ना कभी जिन से दोस्ती थी वो हुए है आज दुश्मन कभी जिन से दोस्ती थी वो हुए आज दुश्मन कभी जिन से दोस्ती थी वो हुए है आज दुश्मन ये तुचुर्ण ये हुआ है मैंस हासिल ये हुआ है मैंस हासिल मुझे उन से प्यार करके कभी जिन से दुश्मन मुझे क्या मिनारा है नार मुझे ने पराण मेरा हुआ दुश्मन मेरा है दुश्मन करके वही तीर दुश्मन जोडा मेरे दिल क्या मेरा हुआ दुश्मन मुझे और दुश्मन झाल झाल